प्रणाम सब दोस्तों को, मैं कालूराम सिहाग, गवर्नमेंट COLLEGE BHADRA। आज अपने अगला विचारक Machiavelli पढ़ेंगे और मैं आपको बता दूं Machiavelli से जो महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ बनने की संभावना है पहले उसके ऊपर अपने डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या प्रश्न है वो Machiavelli से बन सकते हैं। भाई सबसे मेन इंपॉर्टेंट यही है कि Machiavelli का राजनीतिक चिंतन में आ, जो आधुनिक राजनीतिक चिंतन है मध्यकाल के बाद, उसमें मुख्य रूप से क्या योगदान है, वहाँ से प्रश्न बन सकता है। फिर अगर अपने बात करें तो इसको आधुनिक राजनीति विज्ञान का या जनक या अपने युग का शिशु कहा जाता है, क्या कारण है? यथार्थवादी जो राजनीति की शुरुआत होती है उसमें इसका क्या योगदान है? Machiavelli की जो प्रमुख रचनाएं हैं, प्रिंस है, डिस्कोर्स ऑन लिवी है या आर्ट ऑफ वार है, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछा जाएगा वो प्रिंस या डिस्कोर्स से पूछा जाएगा। हिस्ट्री ऑफ फ्लोरेंस भी इनकी बुक है, तो सबसे ज़्यादा प्रिंस से प्रश्न पूछा जाता है। ये प्रिंस है, उसमें उसका नायक कौन है, किस पे लिखी गई है, उसका क्या उद्देश्य है, क्यों लिखी गई है, यहाँ से प्रश्न बन सकता है। फिर राजनीति का धर्म से पृथक्करण करते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि इन्होंने राजनीति का नीतिशास्त्र से पृथक्करण किया, जो बिल्कुल गलत है। नीतिशास्त्र से राजनीति का पृथक्करण अरस्तु करते हैं। अरस्तु को नीतिशास्त्र से पृथक्करण के कारण राजनीति विज्ञान का जनक कहते हैं। और राजनीति का मध्य युग में धर्म से बहुत मिलन हो गया था और उस मध्य युग के बाद मध्य युग का अंत करते हुए आ, यहाँ Machiavelli उसे धर्म से अलग करते हैं। नैतिकता की बात तो करते ही करते हैं, लेकिन मुख्य रूप से नैतिकता से पृथक्करण तो अरस्तु कर चुके हैं, उसका दोबारा पृथक्करण कैसे होगा? पहली बार धर्म से अलग करने का काम Machiavelli ने किया और इसीलिए उसे आधुनिक राजनीति का पिता कहा जाता है। या अपने उस समय के जो संकट हैं, उस समय का जो माहौल है, उनकी वजह से डनिंग इसको अपने युग का शिशु भी कहते हैं। तो राजनीति को नैतिकता से पृथक्करण अगर अरस्तु मिले तो अरस्तु पे टिक करना है, अरस्तु ना मिले तो फिर अपने को Machiavelli पे टिक करना है। फिर जो राजा को इन्होंने एक प्रिंस की उपाधि दी है, उसमें राजा के लिए कुछ महत्वपूर्ण गुण बताए हैं शेर लोमड़ी के, वो वहां से प्रश्न बन सकते हैं। और पैरेटो के साथ इसकी तुलना करनी है। पैरेटो भी कहीं ना कहीं ऐसी बात करता है और कहीं ना कहीं हमारा कौटिल्य है वो भी इसके साथ ऐसी बातें करता है, तो उनके साथ अपने को इसकी तुलना करनी है। शक्ति की राजनीति की ये कहीं ना कहीं बात करते हैं, उसकी अपने को बात करनी है। और Machiavelli के मानव स्वभाव से संबंधित विचार हैं, उस पर अपने को कहीं ना कहीं बात करनी है। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि प्रश्न कहां से बन सकते हैं, तो ये, ये वो जगह हैं जहां से प्रश्न बनने की संभावनाएं ज्यादा हैं।
ठीक है? और इसके बारे में जो लोगों के कोटेशन है, वहाँ से प्रश्न बन सकता है। तो आज अपने शुरू करते हैं Machiavelli. अगर इसके जीवन परिचय की बात करें तो Machiavelli का जन्म है वो इटली के फ्लोरेंस में हुआ था चौदह में और पंद्रह में इनका देवसान सैन कैसिनो में हुआ। आपको मैं बता दूँ कि Machiavelli है वो जीवन का जो अंतिम समय है वो इनका अरस्तु की तरह ही बीता था। इनको भी राजद्रोह के केस में जेल में डाल दिया गया, फिर बड़ी मेहनत के बाद अपने दोस्तों के प्रयासों के बाद वहाँ से मुक्त किया गया और जेल में ही इन्होंने अपनी बुक प्रिंस लिखी थी और वो इस शर्त पे लिखी गई कि वो आ, उस आ, लिखने का और जेल से छोड़ने का जो उनका मेन शर्त थी वो ये थी कि यह सार्वजनिक जीवन में या राजनीति के अंदर कभी प्रवेश नहीं करेगा। और इसी शर्त के आधार पर इसकी जो प्रिंस बुक है वो लिखी तो 1513 में गई थी, लेकिन उसका जो प्रकाशन है वो उनकी मौत के बाद होता है 1532 में। तो इसका कारण ये था कि Machiavelli ने ये कहा था कि मुझे जेल से छोड़ दीजिए, मैं राजनीति में सार्वजनिक जीवन में भाग नहीं लूँगा, और इसी शर्त पे उसे छोड़ा गया। ये प्रभावित हुए सबसे ज़्यादा सीजर बोर्जिया से, और इन्होंने लिखा किसके लिए? सीजर बोर्जिया तो इनका आदर्श राजा था, लेकिन इन्होंने किसको गाइडेंस करने के लिए लिखा, ये अगर अपने को पूछा जाए तो हमें लिखना है कि ये लोरेंजो को संबोधित करते हुए ये प्रिंस लोरेंजो को संबोधित किए है। आदर्श राज्य तो आदर्श शासक इसका कौन है? प्रिंस का। वेरी इंपॉर्टेंट, नेट में कई बार पूछा गया। प्रिंस का जो नायक है वो तो है सीजर बोर्जिया, लेकिन संबोधित किसको करके लिखते हैं ये? लोरेंजो को। इनका प्रिंस कौन है? इनका प्रिंस है सीजर बोर्जिया। और लिख प्रेरणा लेते किससे हैं? सीजर बोर्जिया से। और संबोधित किसको करके लिखी है? लोरेंजो को। ठीक है। और इसमें 26 अध्याय हैं और इन्होंने इस बुक में राजतंत्र को राजतंत्र को सबसे सर्वश्रेष्ठ शासन माना है। डिस्कोर्स ऑन लीवी है, उसमें इन्होंने गणतंत्र की बात की है, तो ये अपने को ध्यान रखना है। डिस्कोर्स में गणतंत्र की बात की है। History of Florence, act act of war या आर्ट ऑफ वार है, ये आर्ट ऑफ वार है, एक्ट ऑफ वार लिख दिया मैंने, आर्ट ऑफ वार है ये, ठीक है। और नोवेली मैगोर एर्सिबिडोली ये है इनकी बुक है, और हिस्ट्री ऑफ फ्लोरेंस ये इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं। इसके बाद अगर अपने इनके अध्ययन पत्ती की बात करें तो इनकी एक ही शब्द में अपने कहना चाहें तो इनकी जो अध्ययन पत्ती थी वो अनुभव प्रधान ऐतिहासिक विधि थी। इन्होंने अनुभव यानी व्यवहारिकता यथार्थवाद को अपनाते हुए पुरानी जो हिस्ट्री थी या ten book of ten books first ten books on Livy, जो हिस्ट्री पे लिखी गई बुक्स थी लिवी की, उन पे इन्होंने खूब वाद विवाद किया, डिस्कोर्स किया। राजनीतिक विचारों की बात करें तो वो मानव संबंधी विचार बहुत महत्वपूर्ण है। वो ये कहते हैं, राजनीतिक विचारों की बात करें तो वो कहते हैं कि मानव वो स्वभाव से ही स्वार्थी होता है, घोर लालची होता है, दुष्ट होता है, जन्म से ही बुरा होता है, कर्तघन होता है, चंचल होता है, झूठा होता है, कायर होता है, लोभी होता है।
वो मनुष्य को जन्म से ही जिस प्रकार की कल्पना होब्स ने की थी, उसी प्रकार की कल्पना मानव के स्वभाव संबंधी Machiavelli करता है। वो कहता है कि जो लोग होते हैं, प्रिंस में वो लिखता भी है कि लोग हैं वो न केवल डरपोक होते हैं, वो अज्ञानी भी होते हैं और स्वभाव से दुराचारी भी होते हैं। वो आपके सामने जब वो कमज़ोर होंगे, उनको लगेगा कि आप शक्तिशाली हैं, तो आपके सामने बहुत भोले भाले नजर आएंगे, सचरित्र आपके सामने पेश आएंगे, लेकिन जैसे ही उनको मौका मिलेगा वो तलवार उठाने में हिचकिचाएंगे नहीं। और वो ये भी कहते हैं कि मनुष्य को नियंत्रित दो ही चीज़ें करती हैं, एक भय करता है, एक प्रेम करता है। भी आप किसी को अपना एक तो प्रेम से बना सकते हैं या भय से बना सकते हैं। और वो ये कहता है कि मनुष्य बहुत महत्वाकांक्षी होता है, बहुत महत्वाकांक्षी होता है, बहुत लालची होता है। वो यहाँ तक कहते हैं, ये कोटेशन कई बार पूछेगी कि मनुष्य है वो अपने पिता के हत्या को, हत्यारे को भूल सकता है, यानी उसके बाप को किसने मारा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे उसे भूल जाएगा, उसके साथ अपनी दोस्ती कर लेगा। लेकिन जो व्यक्ति उसकी संपत्ति को छीनता है वह उसे कभी नहीं भूलता, उसे जीवन भर बदला लेने का प्रयास करता है। और कहीं ना कहीं इनकी ये जो बात है, ये उनकी महत्वाकांक्षा है, इच्छा है, लालसा है, वासना है, इसकी जो प्रधानता है वो कहीं ना कहीं होब्स के विचारों से मिलती है। यानी व्यक्ति धन उपार्जन की बहुत तीव्र लालसा रखता है कि अपने बाप को भूल सकता है, अपने पिता को भूल सकता है, उसकी हत्या करने वाले को भूल सकता है। तो मनुष्य में इच्छा तत्व की प्रधानता को ये स्वीकार करता है। और ये कहता है, इनकी कोटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मनुष्य अपनी आशाओं की अपरिमितता के कारण ही अपराध कर बैठते हैं। यानी उसकी आशाओं की कोई परिमित यानी वो सीमा नहीं है, सीमित नहीं है, वो कहीं कभी खत्म नहीं होने वाली हैं, वो बढ़ती रहती हैं। और उस आशाओं के कारण, उस वासनाओं, उन इच्छाओं, उन महत्वाकांक्षा के कारण ही वो किसी व्यक्ति की हत्या करता है, अपराध करता है। Machiavelli के राजनीतिक विचार हैं वो मुख्यतः राज्य और शासन संबंधी हैं और वो मानव स्वभाव पर ही आधारित हैं। वो कहता है कि मानव में प्रेम और भय दोनों में से भय का स्थान महत्वपूर्ण है, वेरी इंपॉर्टेंट है। प्रेम और भय में अपने मानते हैं प्रेम का होना चाहिए, नहीं, ये कहते हैं भय का स्थान महत्वपूर्ण है। और एक शासक को अपने सफल शासन के लिए प्रेम के स्थान पर भय को अधिक महत्व देना चाहिए, क्योंकि भय बिन ना होए प्रीत। ये कहते हैं कि अगर आप प्रेम का सहारा लोगे तो वो थोड़ा समय के लिए आपको आपकी आज्ञा मानेगा, और भय से अगर किसी को आप वश में करते हैं तो वो लंबे समय तक आपके आ, आ, आपकी आज्ञा का पालन करता है। तो शासक को सफल होने के लिए प्रेम के स्थान पर भय को अधिक महत्व देना चाहिए। राज्य संबंधी जो इनके विचार हैं वो राज्य को एक स्वाभाविक संस्था नहीं मानते हैं। वो कहते हैं कि राज्य एक कृत्रिम है, यानी समझौते सिद्धांत होब्स के समान ही अपने विचार प्रकट करते हैं। और इन्होंने, मनुष्य ने इस संस्था का निर्माण क्यों किया है? अपनी सुरक्षा के लिए, अपनी संपत्ति की रक्षा के लिए, अपने प्राणों की रक्षा के लिए। मनुष्य और राज्य को इसलिए इस सुरक्षा में अगर कोई अड़चन पैदा हो तो उसका दमन कर देना चाहिए। शासन संबंधी जो विचार है वो वेरी इंपॉर्टेंट है। राज्य को नैतिकता के सार्वभौमिक नियमों से सरोकार नहीं रखना चाहिए, यानी नैतिकता के जो नियम हैं, सार्वभौमिक नियम हैं, धर्म के नियम हैं, वो राज्य पर लागू नहीं होते हैं। कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में ऐसे विचारों की बात कौन करते हैं? हंस जे मॉर्गेंथो। और आपने भारतीय राजनीति विचार में Machiavelli भी ये बात, कौटिल्य भी ये बात करते हैं। तो राजनीति का धर्म से पृथक्करण करते हैं और धर्मनिरपेक्ष राजनीति की नींव रखते हैं। वो कहते हैं कि धर्म को कभी भी राजनीति में शामिल नहीं करना चाहिए। मानव को केवल और केवल इस लोक के भौतिक सुखों के लिए ही जीना चाहिए। उसे कभी भी ऐसा नहीं सोना, सोचना चाहिए कि उस दुनिया में सुख होगा, जैसा कि संत थॉमस एक्विनास मानते हैं कि जीवन की आनंद तो आध्यात्मिक सुखों में है, उस पारलौकिक सुखों में है, हमें ईश्वरीय कानूनों का पालन करना चाहिए। ये कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, मानव को केवल एक ही लक्ष्य होना चाहिए कि इस जीवन में सुख मिले, इस जीवन में आनंद मिले, इस जीवन में हमें भौतिक सुख मिले, बाकी उसको पारलौकिक अदर वर्ल्ड के सुखों में विश्वास नहीं करना चाहिए। और शासक को अच्छे बुरे की चिंता नहीं करना चाहिए, उसे सदैव अपने जो पवित्र उसका लक्ष्य है, अपने राज्य की रक्षा करनी है, उसको ही ध्यान में रखना चाहिए। और उसके लिए अगर उसे अच्छे बुरे में से बुरे को चुनना पड़े तो उसे चुन लेना चाहिए। उसे यानी शेर और लोमड़ी दोनों के गुण होने चाहिए उसमें। ये कहता है कि साध्य ही साधनों का औचित्य सिद्ध करते हैं। महात्मा गांधी के विपरीत महात्मा गांधी कहते हैं कि साधन और साध्य दोनों पवित्र होने चाहिए। ये कहते हैं नहीं, केवल और केवल साध्य पवित्र होना चाहिए, अगर साध्य पवित्र है तो साधन अपने आप में पवित्र हो जाएंगे ना। ये कहता है कि कोई भी चीज है वो अपने आप में अच्छी बुरी नहीं होती, जो चीज जरूरत के समय काम आती है वही चीज अच्छी होती है। तो कहीं ना कहीं अवसरवादी राजनीति की शुरुआत भी ये करते हैं। Thanks.